नमस्कार दोस्तों कहानियों की श्रंखला में आज सुनेंगे पदमस्री से सम्मानित ख्याती प्राप्त लेखी का सुनीता जी की कहानी बाट लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानिया आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें और अपने दोस्तों और परचितों में शेयर भी करें बेल आइकन दबाना विल्कुल भी न भूले आज सुनिये बाट धूप उसकी चटाई पर आ गई थी लेटे लेटे उसे लगा कि उसका बदन बहुत तप गया है सरला कलफ लगी साड़ी में सर्र सर्र करती पास से गई तो उसने आखें खोली उठती सी बोली बहु देखना मुझे बुखार तो नहीं है सरला बिना रुके रसोई में चली गई वहीं से आवाज दी शीलू थर्मामीटर लाना जरा सरला का स्वर सदा की तरह ही तीखा था उसे लगा कड़वा भी हो गया है उसे मालुम था कि शीलू खेल छोड़ कर नहीं आएगी ना सरला ना सही वह फिर चटाई पर सिमट कर लेट गई शरीर जाने कैसा हो रहा था अंदर ही अंदर ठंधा उपर से तपा सुलगा ऐसा ही तो मौसम था उन दिनो ऐसा ही चटाई पर उसने अपने आपको ढीला छोड़ दिया सरला फिर सरसर कर बिना रुके पास से गुजर गई पर उसने उधर से मन फेद लिया कैसा बुखार री बुखार तो किसना से था बच्चों पर क्या जाना क्या चाहना उसे बुखार ही तो था उस दिन जिस दिन वह ब्याहली ससुराल आई थी हरी सिल्क का लेंगा पहने जिस पर उसकी दादी ने हफ्तों बैठकर गोटा ठपा टांका था और सुर्ख लाल ओढ़ना ओढ़े सलमे से मढ़ा जो उसे मामा दे गए थे सुबह से मू दिकाई कराते कराते वह ठक गई थी दो रात से सोई नहीं थी बैठे बैठे वही सो गई छोटी ननन जब उसे सोता देख खिलखिल हसने लगी तब भी वह जागी नहीं हार कर ननन ने हिलाया डुलाया ओरी भाबी उठ जा अभी तो और औरते आएंगी तुझे देखने उसका जी किया था नहीं उठे वहीं पसर कर सोए फिर इधर उधर देखकर वह उठ खड़ी हुई ननन भी खुप तेज थी जट समझ गई ओढ़ना ठीक से उढ़ाती हुई गुसल खाने चलोगी क्या और उसने हलका सा सिरहला दिया था औरते इधर उधर व्यस्त थी गलियारे में होती वे दोनों कमरे के पीछे बने इसनान ग्रहता का गई थी अंदर मोरी है कहकर ननन ने दर्वाजा बाहर से बंद कर दिया था जब वह बाहर आई तो गलियारा खाली था कहां गई उसे तो घर का कमरों का रास्ता नहीं आता था गुंगट माथे से सरकाया इधर उधर देखती गलियारे में चली आई अरे सामने तो वह खड़ा था वही तो उसका बनना शेरवानी उसने अभी उतारी नहीं थी दोपहर की धूप में जहलमल कर रही थी उसे तो घुंगट की सुध ही नहीं आई सुध तब आई जब वही बोला गुंग माला इन्हें तो मेरा नाम भी मालूम है वह भौचक देखती ही रह गई गुंग माला गुंग माला कैसा संगीत थरे निरा संगीत उसे तो सब गुणों गुणों कहकर पुकारते थे गुंग माला उसके भी मों पर आया था कह दे हाँ हाँ गुंग माला पर कहते नहीं बना वह अपने गले में पड़ी चार तोले की चेन खोल रहा था पहली पहली चोरी की थी जैसे जैसे आग ही लग गई थी बदन में किसना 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 अपने बनने का नाम रटते रटते वह शाम तक एकदम तप गई थी सास ने चूकर देखा इसे तो भड़ाक हो गई है वह बोली बहु को भड़ाक हो गई है यह बात घर भर में फैल गई कंबल आया वह लेट गई जरा भी प्रतिवाद नहीं किया आँख बंद कर पड़ी रही वही खीम खाब की शेरवानी आँखों में कौंधती रही ननन्दे घेरा डाल बैट गई एक भागती आई और दोहरी होकर बोली सुनो सुनो किसन भहिया अम्मा से रुपए मांग रहे थे अम्मा ने पूँचा कि क्या करेगा तो बोले कि डॉक्टर के पास जाऊंगा अम्मा ने कहा कोई जरूरत नहीं बहु सुबह तक ठीक हो जाएगी ननन्दे लोट पोट कर गठरी हो गई वह कंबल में छिपी रही होट काटती कितने बरस की थी बारा वरस की और फिर सन्नाटा ननन्दे चुप दर्वाजे पर वह खड़ा था हाँच में डॉक्टर का बैग लिये और डॉक्टर उसके मुँझे कंबल उठा रहा था डॉक्टर गया तो ननन्दे लोटी तब तक कंबल उसने दूर फेक दिया था ओड़ना समार कर ओड़ लिया था क्यों जी जी आज रत जगा नहीं है क्या उसने मटक कर पूँचा था पर भाबी डॉक्टर अरी डॉक्टर का मैं के करूंगी बीबी मैं तो देखू थी तुम्हारे वीरे में कितना दरत है रुपए कहां से पाए उनने किसी दोस्त से ननुदों ने बताया फिर तो बस वह नाज उठी थी रात भी छमाचम नास्ती रही बड़े बुड़ों में समा बंद गया कहीं तो होगा वह भी देखता होगा छिप्विब कर रात भर धोलक पर गाती रही और घूमती रही थी कुम्हार के चाकसी अवेर तक वही माला गले में चुपा कर पहने डोर जो थी प्रीत की पक्की पक्की मारी वह मैके लोडते समय सास के गले से लिपट के बोली थी मुझे ये घर अच्छा लगता है सास ने चुमका रहा था मेरा भी तो मन मोह लिया है तूने जल्दी ही गवना करवाऊंगी अब घर तेरे बिना नहीं सजने का बहू जल्दी पुलाना रही जल्दी वह अपने पीहर की अमराई में भूली भूली फिरती कोई तांगा रुकता दूर से तो उसे साथमे की पाठे पुस्तक में पढ़ी रतना वली और तुलसीदास की कहानी याद आ जाती मेरा किसना भी भाग आया आगर नहीं नहीं बड़ी ठिठोली होगी वह मरत बच्चा है पीछे पीछे नहीं आने वाला तांगा चल देता कोई भी उसकी हवेली की तरफ नहीं आता तो उसका जी छोटा छोटा हो जाता गर्मी गई सर्दी गई होली आ गई तन बढ़नी चीज बढ़ चला तूट तूट कर मा और दादी रोज दोपहर में गउने में दिये जाने वाले सामान को गिनने बांधने लगी नहीं बंधता था तो उसका मन नहीं बंधता था पखेरू सा फड़ फड़ाता फिरता गुण माला गुण माला गुण माला बाबा आंगन से पुकार रहे थे उठरी गुणो बिटिया देखते ही देखते गौने का सामान लद गया तांगों में बद हवास दिवाय बिदा भी हो गई क्योंकि उसकी सास का बुलावा आया था जल्दी भेजो पर स्वयम सास ही उसके पहुँचने से पहले चली गई रामजी धोरे बहु के लोटने तक भी नहीं रुकी स्वागत में उसे बंदन बार नहीं मिले हाहा कार मिली दो ही दिन में वह बहु से बड़ी हो गई कहीं ननदों को लिप्टाया कहीं रसोई समाली हतेली की महंदी फीकी पड़ गई चोटी का समय न रहा किसना भी खो गया जैसे याद ना आया भीड भाड में वह आया जब मा को बीस दिन हो गई महमान सब चले गए थे छोटी बिन ब्याही ननन्द बिमला उधर ससुर के कमरे में सो रही थी रसोई के पास वाले कमरे में मा के ही पलंग पर वह सोयम दिन भर के श्रम से लस्त पड़ी थी गुण माला वह अंधेरे में उसे टटोल रहा था तू तो है ना तू तो नहीं जाएगी ना मा तो धोखा दे गई नहीं कब भी नहीं वह जट से उठ बैठी थी देख ली जो मैं नहीं जाऊंगी कब भी नहीं और वह उसी में समा गई पूरी की पूरी मैं अब पढ़ने नहीं जाऊंगा अगले दिन वह बोला था क्यों? शरम लगती है ना शरम का क्या काम किया है कुछ? उसने छेड़ा था वह स्कूल गया ही नहीं दस्मी की तयारी रखी रह गई दुकान जाने लगा बापू भी नहीं बोले दुकान उसे चटपट समलवा खुद विमला के व्याह की तयारी में लग गए थे वह दिन भर घर पर और किशन दुकान पर तेजी तेजी से काम करते जैसे तेजी से काम करने से रात जल्दी हो जाएगी फिर उसकी छाती चोड़ाएगी फिर वह उसमें समा जाएगी बिमला जब तक ससुराल गई यह वीरेन तो आ गया था वीरेन के दो बरस पीछे गीता गीता को गोदी में खिलाते बापू एक दिन नहीं रहे तो फिर उसने रात में वैसे ही उसे टटोला था यह कैसा विधान है गुणिया तो आई तो मा गई वीरो आया तो बिमला और छोटी के आते ही बाबू गए ना मन छोटा नहीं करते जी मैं तो यहीं हूँ ना देख ली जो और एक दिन उसने कहा था जानते हो कभी कभी कैसा लगता है जैसे घना जंगल है भाय भाय करता और एक गोल पट्रे पर मैं तेजी से घूम रही हूँ एक गोल घूमने वाले पट्रे पर तुम भी बड़ी तेजी से घूम रहे हो फिर जैसे ही मेरा पट्रा तुम्हारे पट्रे के पास आया मैंने अपना छोड़ दिया अब तुम पकड़े राखियो तीसरे बच्चे के बार उसका पाउ रपट गया तो ना बच्चा रहा ना शरीर ही काम का बहुत बहुत दिन तक वह बीमार रहने लगी उसका ही कलेजा कलब गया था तू तो पगली हैरी गुडिया ये कोई त्रिसना है क्या छिनचिन की मेरा गात तो तुझे देख के ही तरिप्थ हो जाता है की नहीं किसना ने उसे समझाया था तो भी तो भी उसका जी हुमा-खुमा काया बडए गहरे बोय होंगे जी किसी जनम में जो ऐसा मरत पाया एक बार सामना भी तो कर बैठी थी वह उसका बस एक ही बार उसे भी तो कितनी जिद हो आई थी नहीं माना तो नहीं माना ना तेरी यह बात नहीं मानने का वीरा तो शहर पढ़ने जाएगा जरूर यह बात मेरी पूरी होकर रहेगी फालतु की जिदह जी परमात्मा की कृपा कुल एक तो बेटा है अपने साथ उठाओ बिठाओ कौन घड़ी के लिए संतान होती है परदेश भेजोगे क्या लच्छन सीखे क्या न सीखे तुम्हारे ही काम ना आया बुढ़ापे में हाथ ना बटाया तो क्या मैंने जना क्या तुमने पाया अरी तो अपने खातिर इसके पैर काट दूँ वक्त को देख गाउ कस्पे में क्या रखा है शहरी होगा तो शहर में नौकरी पायेगा कुछ बनेगा दुकान मैं चला तो रहा हूँ दुकान चलती रही थी वीरा शहर पढ़ता रहा था वह अपनी चटाई पर पड़ी-पड़ी तडब गई बहुत जोर की प्यास लगी थी होट पपड़ाया पड़ा था कोहनी को जमीन से टिका उठंग सी हुई कुछ देर घर के सरनाटे को सुनती रही क्या वक्त होगा वह स्वयम से बोली दो-तीन बजे होंगे सरला ताश खेलने गई होगी पास वाले घर में शीलू स्कूल वीरेन की तो कचहरी मुवकिलों से जान नहीं जूटती उठकर रसोई तक आई दर्वाजे के निकट उसे बहुत जोर का चक्कर आ गया सारा धौला धौला फिर काला हो गया वह वहीं खड़ी हो गई दिवार पकड़ कर सरला उसके लिए थाली से ढख खाना रग गई थी रसोई में ठंडा खाना देखकर उसका कलेजा मुह में भराया ऐसे खाने हो गए सासूं के जी ऐसे बहुँं के खिलाने उमरती रुलाई रोक कर उसने पानी का गिलास भरा पिया दोही घूट में देव छितराई सी हो गई गिलास रखकर वह किवान से टिक कर बैट गई सिर लट्टू सा गोल घूम रहा था तेज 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 उसने हाथ हवा में फेके उसे बुरे बुरे सपने आने शुरू हो गए थे अब नहीं रुकने के ये नहीं रुकने के वह सपना ही देख रही है जागे जागे किसना दुकान जा रहा है वह छटरी लाई है कैसे बुढ़ाने लगे हो सिर में सफेदी आ गई है वीरे को बुला क्यों नहीं लेते पढ़ाई छुडवा दें उसकी वकालत का डेड़ी साल तो बाकी है पर तुम्हें क्या हुआ है मेरा जी बैठा जाता है कुछ नहीं गुणिया जरा पेट में जलन रहती है मुह भी कड़वा कड़वा बैद जी को दिखा लूगा तो चिंता ना कर पक्का पक्का किसना दुकान से आया है रात काफी बीत गई है वह दूध लाई है देर कर दी मुनीम का हिसाब देखना था तू तो बैठी रही होगी कहने को होती है तुम्हारे लिए कब बैठी नहीं रहती पर नहीं कहती दूध पीते पीते किसना धर्ती पर लोटने लगा है पेट को कसके पकड़े है चीखा है मुँ और नाक से चर्र चर्र खून बह गया है ओरी मेरे राम यह क्या गजब हो गया वह पड़रे से छूट कर अधर में गिरी जा रही है कुछ ही घंटों में शरीर फूल गया है लोग कह रहे है अच्छा लड़का शहर पढ़ाया किशन चंद ने अंद समय कंधा भी ना पाया रसोई घर की दिवार पकड़ पकड़ कर वह उठी सिर का लट्टू घूमे जा रहा है रुकता नहीं है वही धर्ती पर फैल गई है वह चटाई तक नहीं पहुँच पाई द्रश नाच रहे हैं आँखों में आँखों में पानी भरा जा रहा है वीरेन आया है पिता के मरने के बाद पांच दिन पीछे फिर पढ़ने चला गया फिर आया है कहता है दुकान के 28,000 रुपए मिल रहे हैं मुनीम जी मांग रहे हैं बेच देता हूँ कौन चलाएगा हाँ कौन चलाएगा दुकान तो बड़े बुढ़ों की खोली हुई थी पुष्टों से चल रही थी पर अब कौन चलाएगा वीरा फिर आया है साथ में नाइलोन की जखचक साड़ी और उची एड़ी के सैंडल पहने एक लड़की है कहता है बहु है तेरी हमने कचहरी में शादी करवाली कचहरी में तो अपराधी जाते हैं शादी भी होती है बहु के हाथ में अपनी मा के घर का पुराना हार रखती है बहु के लिए ही तो बचा के रख रखा था गीता को तो उसके बापू ब्याही गए थे हार की बनावट देखकर बहु का मुँ कठोर सा होता है पर हाथ में वजन तौल आँखें चमकती है कुल शील नहीं होता क्यारे शहर में वह किसना की गले की चेन को पले से चुपा लेती है जाने किस भैसे वीरा आपके अकेला आया है अकेला क्यों तुझे लेने आया हूं मा सरला ने बुलाया है नहीं बेटा मैं उनका द्वार छोड़के कैसे जाऊंगी चल भी मा बार-बार आना पड़ता है तेरी चिंता रहती है तेरा पोता भी तो होने वाला है उसे कौन देखेगा सच पहले क्यों नहीं बताया कब होगा वीरा खड़ा है उसे कागस दे रहा है गाउं का घर बेच दिया है मा तेरे दस्तखत होंगे शहर में घर बनवा लेते हैं तू ठाट से रही हो पर मैंने तो कहा था कब भी नहीं जाओंगी कब भी नहीं ला बहु मैं साग चौंग तूं वह कहती है नहीं तुम्हारे काम करने की उम्र नहीं है अब तुम बैठो उसे लगता है बहु कह रही है तुम दखल मत दो रजाई में तागे डाल दू नहीं यहां मशीनों पर डलते हैं तुम आराम करो वह बैठ गई हैं बैठती जाती हैं आराम जीव का जन्व तो काम के लिए होता है हाथ नहीं हिलाएगा तो अन कैसे पचाएगा दिन भर खाली खाली पहाड सा दिन बेमन बेकाम बेकार सरला के मिलने जुलने वाले उसे देखकर कत्राय से हो जाते हैं उसे लगता है वह कोई मैली सी गठरी है सूनी सूनी आँखों से छज्ये में बैठी मोटर तांगे का शोर सुनती है शहर में तो मौसम भी नहीं बतलते सुबह दोपहर ही नहीं होते जैसे पोती भी दूर दूर से देखती है ठीक अपनी मा की तरह दादी के पहनावे पर नाक सिकोडती है आया के साथ खेलती है गीता है क्या? हाँ गीता है मिलने आई थी भरतार भी साथ है अब जा रही है गीता रोती है ये तुने क्या किया मा हमें अनात कर दिया इस घर में कैसे खाएं कैसे बैठें कैसे तुझे बचाएं कहां आन पड़ी री अपना द्वार देश छोड़कर भाईया अच्छा शहर पढ़ने को आया तू तो हंस रहा न कववा मत रो बेटी यही एक बात उन्होंने मेरी नहीं मानी तभी तो अपना परलोक और तेरा इही लोग बिगाड़ गए बापू ना ऐसा ना कहे बड़े प्रेमी पुरुष थे वे तो गैरों के कंधे चड़कर चले गए पर संतान के पाउं नहीं काटे ना बेटी उन्हें कुछ ना कहना मैं ही तो छोड़ाई उनकी देहरी वे तो शहर में याद आते भी सक्चाते हैं सपनों में भी नहीं दिखते तू जा रही है क्या अब तेरे से मिलना नहीं होगा मेरा जी कहता है ले यह चेन ले जा तेरे तो सारे तीज त्योहार नेग बिना दिये रह गए नहीं मा चेन मत दे तेरा सूना गला देख वह समझ जाएगी कि तूने मेरे को दी होगी क्या पता तुझसे क्या बैर बांध ले मार ही तो देगी मार लेने दे क्या रखा है तन में धाई जेर हड़ी सब तो इन्हें परच गया बाकी का लेले बेटी तेरे बापू की थी मेरे गाज पे तो रसी सी बलती है दिन रात तू रख ले लाडो पकड़े राखियो जी अब तुम पकड़े राखियो प्रीत की डोर है पक्की पक्की मा आँखोल मैं हूँ वीरेन तुझे तो बुखार है नहीं बेटे का है का बुखार है मा डॉक्टर को बुलाता हूँ डॉक्टर का मैं के करूंगी होने दे बुखार अब कुछ होगा तभी तो कुछ होगा इतने दिन तो हो लिए बाट देखते तो ये थी कहानी कहानी आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं